सब्सक्राइब कीजिए आपके अपने YouTube channel education for CBSE को और बेल आइकन को दबाइए ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए। तो आ गए हैं आप तो प्यारे बच्चों, आज के स्टूडेंट हम बात करने वाले हैं क्लास सेवेंथ का चैप्टर नंबर थ्री, जिसका नाम है हिमालय की बेटियां। ठीक है प्यारे बच्चों, तो यहाँ पे हमें बताया गया है, हमें किसके बारे में बताया गया है, हिमालय के बारे में बताया गया है। ठीक है प्यारे बच्चों, तो चलिए इसे स्टार्ट करते हैं। देखिए प्यारे बच्चों, यहाँ बताया गया जो हिमालय होता है प्यारे बच्चों, उसमें से कितनी सारी नदियाँ निकलती हैं और उन्हीं सभी के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। देखिए प्यारे बच्चों, यहाँ पे जो हिमालय होता है इसमें बहुत सारी नदियाँ निकलती हैं, जिनमें से मेन है गंगा और ब्रह्मपुत्र। ठीक है प्यारे बच्चों, तो आप लोगों को पता ही होगा गंगा कहाँ से निकलती है। देखिए मान लीजिए हमारा नॉर्दर्न इंडिया है, अब मुझे मैप उतना अच्छा बनाने आता नहीं है, नॉर्दर्न इंडिया है यानी नॉर्थ साइड का इंडिया है। तो प्यारे बच्चों, गंगा यहाँ कहीं उत्तराखंड से निकलती है और यहाँ पे एक मानसरोवर लेक रहती है, वहाँ उसके बगल में से निकलती है ब्रह्मपुत्र। ठीक प्यारे बच्चों, तो ये जो दोनों रिवर रहती हैं ये यहाँ पे ऐसे ऐसे फ्लो होती हैं। ठीक है, तो प्यारे बच्चों, ये जो दोनों रिवर रहती हैं ये मेन रिवर रहती हैं और इन्हीं को यहाँ पे लेखक ने हिमालय की बेटियां कहा है। ठीक है, और ये जो प्यारे बच्चों रहते हैं, ये जो दोनों रिवर रहती हैं ये ऐसे नहीं कि सिर्फ यहीं से बनी है, नहीं, ये बनी है बहुत सारी विशाल नदियों से, जो कि बाद में आकर के इनमें क्या होती हैं, मिल, मिलती हैं, यानी बहुत सारी बहुत सारी नदियाँ इन्हीं में आकर के मिलती हैं प्यारे बच्चों। ठीक है, अब प्यारे बच्चों ये बताते हैं कि जो हिमालय होता है प्यारे बच्चों, वहाँ से जब नदियाँ निकलती हैं, मतलब कि जब मान लीजिए हिमालय है तो यहाँ से जब प्यारे बच्चों नदियाँ निकलती हैं तो बहुत पतली सी होती हैं, फिर मैदानी क्षेत्रों में जा कर के कितनी लंबी सी हो जाती हैं, बहुत लंबी सी हो जाती हैं प्यारे बच्चों। तो वही ये बताते हैं कि ऐसा क्या हो जाता है वहाँ पे कि वो वहाँ पे जा कर के बहुत ही ज़्यादा लंबी हो जाती हैं। फिर प्यारे बच्चों ये हमसे ये बताते हैं कि यहाँ पे जब ये रहते हैं तो यहाँ पे कितना इसका स्वच्छ जल होता है। कहाँ पे? यहाँ पे जहाँ पे ये लोग निकलती हैं, जैसे गंगा कहाँ से निकलती है? गंगोत्री से। तो वहाँ पे उसका जल जो होता है प्यारे बच्चों बहुत ही स्वच्छ होता है और सुंदर होता है। लेकिन जब यहाँ पे आ जाती है हमारे कानपुर साइड में, तो उधर पे क्या हो जाता है, वहाँ पे इसका जल जो होता है वो क्या हो जाता है, दूषित हो जाता है। ठीक है, तो यही हमें ये बताना चाहते हैं। और यहाँ पे कहते हैं कि जो हिमालय है उनकी जितनी भी नदियां हैं, सभी नदियों में एक बात बहुत ही खास है कि वो पहले उनकी धारा पतली रहती है, फिर उसके बाद उनकी धारा क्या हो जाती है, लंबी होती चली जाती होती चली जाती है। ठीक है, और इसके बाद ये बताते हैं प्यारे बच्चों कि यहाँ जो हिमालय में जितनी भी नदियाँ निकलती हैं वो क्या करती हैं, उछलते कूदते और खुशी से क्या करती हैं, चल बहते चली चली जाती हैं। और उसके बाद ये ब्रह्मपुत्र के बारे में भी बहुत कुछ बताते हैं। ठीक है, जैसे कि ब्रह्मपुत्र की भी जो नदियाँ होती हैं उसमें बहुत सारी नदियाँ आकर के मिलती हैं और ये सब जो भी नदियाँ होती हैं प्यारे बच्चों, इन्हें इन्होंने यानी कि हमारे ऑथर ने क्या कहा है, हिमालय की बेटियाँ कहा है। ठीक है, तो ये इन्हें ऐसा मानते हैं। तो प्यारे बच्चों ये अब बताते हैं कि यहाँ जो कालिदास रहते हैं उनके बारे में कि उन्होंने एक बार भी विरही यक्ष यानी मेघदूत से कहा था कि बेतवा जो नदी है उसका प्रेम प्रतिदान देते जाना, तुम्हारी वही प्रेयसी तुम्हें पाकर अवश्य ही प्रसन्न होगी। ठीक है प्यारे बच्चों, यह बात इन चंचल नदियों को देख करके मुझे अचानक याद आ जाती है। यानी कि जब ये इन नदियों को देखते हैं प्यारे बच्चों, तो उन्हें कालिदास की जो ये लाइन थी वो उन्हें क्या हो जाती है, याद आ जाती है। मतलब जैसे नहीं कभी कभी होता है कि हम लोग कोई भी स्पेसिफिक चीज़ देखते हैं तो हमें याद आ जाता है उसके बारे में, तो वही चीज़ जब ये नदियों को देखते हैं, इन नदियों को जो कि काफ़ी खिलखिलाते हुए मतलब कि हंसते खेलते जाती हैं, तो उन्हें यही बात क्या हो जाती है, याद आ जाती है। ठीक है प्यारे बच्चों, और इसके बाद यहाँ पे कहते हैं कि काका कालेलकर ने नदियों को लोक माता कहने को कहा है। मतलब कि जो काफ़ी सारे कवि होते हैं प्यारे बच्चों, वो नदियों को अलग-अलग तरह से ट्रीट करते हैं। जैसे कोई कवि नदियों को माँ कहते हैं, कोई कवि नदियों को बहन कहते हैं, कोई कवि नदियों को हिमालय की बेटियाँ कहते हैं। तो डिफरेंट प्रकार के मतलब जो अलग-अलग प्रकार के कवि होते हैं वो अलग-अलग प्रकार के मतलब कि नाम देते हैं। किसे देते हैं? नदियों को देते हैं। ठीक है प्यारे बच्चों, तो इससे हमें ये पता लगता है कि यहाँ पे किस प्रकार की फीलिंग जो होती है इन लोगों के अंदर होती है। ठीक है, अब प्यारे बच्चों हम लोग बात करेंगे इनके बारे में। एक बार इनका सर बहुत ही ज़्यादा दर्द कर रहा था और तन मन एकदम भारी भारी सा था, तो इन्होंने क्या किया कि जो सतलज नदी थी वहाँ पे अपना पैर डाला, उसके बाद इन्हें तुरंत राहत मिल गई। मतलब कुछ ही देर में इनका मन एकदम ताज़ा हो गया, तन मन दोनों ताज़ा हो गया। इसके बाद ये गुनगुनाने लगे, जय हो सतलज बहन तुम्हारी लीला अचरज बहन तुम्हारी, मतलब कि हे सतलज बहन तुम्हारी जय हो और तुम्हारी जो लीला है वो भी बहुत आश्चर्यचकित कर देने वाली है। हुआ मुदित मन हटा हटा खुमारी, यानी मेरे मेरा जो मन है वो क्या हो चुका है, अब प्रफुल्लित हो चुका है, यानी बहुत ही खुश हो चुका है, मगन हो चुका है, और मेरी जो भी खुमारी थी वो अब हट गई। अब मैं कैसे जाऊं यहाँ से तुम्हारी बलियारी, तुम बेटी या बाप हिमालय चिंतित पर चुपचाप हिमालय, प्रकृति नदी नटी के चित्रित पट पर अनुपम अद्भुत छाप हिमालय, जय हो सतलज बहन तुम्हारी। तो ये कह कर के उसे क्या देते हैं, बधाई देते हैं, मतलब कि बधाई नहीं कह सकते, उसे धन्यवाद करते हैं। ठीक है प्यारे बच्चों, तो मुझे उम्मीद है आप लोग की चैप्टर समझ में आया होगा। बस इस चैप्टर में आप लोगों को प्यारे बच्चों मेन पढ़ना है, ठीक है, क्योंकि इस चैप्टर में कुछ बताया नहीं गया है, सिर्फ इस चैप्टर में ये बताया गया कि नदियाँ किस प्रकार से बहती हैं। ठीक, तो आप लोग यदि पढ़ेंगे तो आप लोगों को और अच्छे समझ में आ जाएगा। वैसे जितना बताना था मैंने उतना बता दिया, ठीक है। तो बस आज की स्टूडेंट इतना, मिलते हैं अगले वीडियो। इससे पहले यदि आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए, इसमें आपका कोई भी कॉस्ट होने वाला नहीं, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। खाली जीरो पॉइंट फाइव परसेंट लोग ही सब्सक्राइब करते हैं, तो मुझे उम्मीद अब तक आप लोग कर लिए होंगे, यदि नहीं किए हैं तो प्लीज़ कर लीजिए। सो थैंक यू, जय हिंद, जय भारत, मिलते हैं अगले वीडियो में।